किसी को कोई क्वेश्चन हो तो पूछ सकता है।
मैम मैम ऑफलाइन क्लास तो स्टार्ट हो गई है, लेकिन जो बच्चे स्कूल नहीं आ पा रहे हैं उनकी पढ़ाई कैसे होगी? राहुल के पापा ने तो साफ मना कर दिया स्कूल आने से।
अरे तुम उसकी टेंशन मत लो, वो अभी भी Teachmint ऐप के द्वारा हमारे साथ लाइव है। शहर शहर गांव गांव अब टीचर्स ले रहे हाइब्रिड क्लास Teachmint के यूनिक फीचर्स के साथ।
Hello guys, welcome back to our channel. बहुत ही यहाँ पे एक न्यूज़ निकला है फ्रेंड्स, ये प्रभात खबर की तरफ से ये जारी किया गया है। लगभग तीन चार दिनों पहले ये आया था न्यूज़, तो आज समय मिला है मुझे तो आप लोग को बता दूं, क्योंकि हो सकता है कि आप लोग दूसरे चैनल पे कुछ और तरीके से समझाया गया होगा और आपको पता है कि हमारे समझाने का तरीका जो है आप लोग को जो एग्जैक्ट चीज़ है वो मैं बता देता हूँ, ठीक है। तो लास्ट तक बने रहिएगा और साथ में दो वैकेंसियाँ भी आपको भी बताएंगे जो भरी जा रही हैं। चलिए पहले वही बता देते हैं। तो फ्रेंड्स आपको पता है कि जैसे कि आपने अमेज़ॉन का नाम सुना होगा, फ्लिपकार्ट, तो आपने Snapdeal का भी नाम सुना होगा। ये भी बहुत पुरानी कंपनी है और यहाँ पे आपको वर्क फ्रॉम होम जैसी जॉब आपको मिल जाएगी और अच्छी खासी सैलरी। सैलरी की बात कर लेते हैं, यहाँ पे 20 लाख पर एनम, यानी कि आप समझ सकते हैं कि लगभग पौने दो लाख के आसपास आपकी सैलरी प्रत्येक मंथ रहने वाली है। और ऐसा नहीं है कि मतलब मैं बोल रहा हूँ कि ईजिली आपका हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं। आपको टेस्ट तो देना पड़ेगा और टेस्ट का सिलेबस वगैरह आपको जैसे यहाँ पे जैसे आप रजिस्टर फॉर टेस्ट पे क्लिक करोगे तो आपको आगे मिल जाएगा, ठीक है। और बहुत सारी वैकेंसियाँ मैं आपको अक्सर बताता कर बता बताता भी हूँ और ऐसा नहीं कि पैसा वैसा कुछ नहीं लग रहा है, आप लोग अप्लाई करिएगा। यहाँ पे दो वैकेंसियाँ हैं, जावा डेवलपर और यूआई डेवलपर की। लेकिन साथ में कुछ लोग का कमेंट था कि क्या क्वालिफिकेशन डिटेल रहता है इसमें, तो इसमें क्वालिफिकेशन डिटेल अब कुछ नहीं रह गया है। बस आपको 18 से अगर आपकी उम्र ज़्यादा है तो आप इजीली अप्लाई कर सकते हैं और अगर आप तैयारी करके इसका जो सिलेबस वगैरह दिया है तो आप पढ़ के दीजिए, ईजिली आपका हो जाएगा। और कुछ लोग का कमेंट था कि बहुत मुश्किल प्रश्न आता है, क्वेश्चन आता है, तो आप बिना तैयारी करके देंगे तो ज़रूर मुश्किल तो लगेगा ही। और फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहा है, बार बार दे सकते हैं, तो आप क्यों ना तैयारी करके दें, ठीक है। और जो भी कमियाँ हैं, अगर आप चाहते हैं कि Relevel तरफ डॉट कॉम की तरफ से आपको यहाँ पर सजेशन मिले तो वो भी आपको मिलेगा बिल्कुल। तो ट्राई करिए, फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो ये Snapdeal में आपको ज़बरदस्त मौका मिल रहा है यूआई डेवलपर और जावा डेवलपर का। अठारह साल से अगर आपकी उम्र ज़्यादा है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट है, ठीक है। Nearly eighty percent of Snapdeal Snapdeal users come from the non metro locations, ठीक है। यहाँ पे कंपनी के बारे में बताया जा रहा है, आप देख लेना अपने हिसाब से। और आपको यहाँ पे जो जॉब मिलेगी वर्क फ्रॉम होम भी हो सकती है, क्योंकि जैसा कि आपको पता है कि ओमिक्रॉन काफ़ी तेज़ी से फैल रहा है, तो आप ज़रूर अप्लाई करिएगा। चलिए चलते हैं दूसरी कंपनी आपको बता देते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे दूसरी कंपनी Dainik Bhaskar, अखबार तो पढ़ते ही होंगे आप लोग, तो पता ही होगा। तो यहाँ पे भी आपको ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी है सीनियर सॉफ्टवेयर इंजीनियर की। यहाँ पे 20 से 30 लाख पर एनम की जॉब है और अगर आप टेक्निकल फील्ड से हैं तब तो 100% आप लोग ज़रूर यहाँ पे अप्लाई करिएगा, क्योंकि अपनी डिग्री का कभी तो इस्तेमाल करिए, ठीक है, क्योंकि आपको नॉलेज होगा उस फील्ड में। अगर आप नहीं भी हैं टेक्निकल फील्ड से, आपको नॉलेज है रखते हैं, आपकी जिज्ञासा थी, आपने सीखा है, पढ़ा है, तो डेफिनेटली अप्लाई करिए, ठीक है। और आप चाहते हैं कि जॉब करना तो आप नॉर्मल भी हैं तो आप इसमें तैयारी वारी करके इसमें अप्लाई कर सकते हैं। बस रजिस्टर फॉर टेस्ट पे क्लिक करना है। आगे आपको सारा इसका जो भी क्वेश्चन पेपर है, जो सिलेक्ट हुए हैं लड़के, उनका भी यहाँ पे आपको वो सारी चीज़ें मिल जाएंगी, ठीक है। और क्या स्किल चाहिए आप देख सकते हैं, यहाँ पे सब कुछ मेंशन करा हुआ है। अच्छी चीज़ ये है और फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो दिक्कत की भी कोई बात नहीं है, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे फ्री स्लॉट बुक करिए। बाकी जो आपको आप जितने फेज से गुजरना है वो आपको दिन भर में एक टेस्ट तो आपको आपके लैपटॉप पे देना ही पड़ेगा। सात सौ से ज़्यादा स्कोर करिएगा तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है फ्रेंड्स, जरूर जाइए अप्लाई करिए। चलिए चलते हैं बैक टू वैकेंसी। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख रहे हैं आप स्क्रीन पे प्रभात खबर की तरफ से निकला है कि सत्रह हज़ार से अधिक पदों पर नियुक्ति जाने इन पदों के लिए अगले वर्ष निकलेगा विज्ञापन। अगले वर्ष क्या कुछ होने वाला है मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। तो पहले समझिए यहाँ पे क्या लिखा है कि अगले साल बिहार लोक सेवा आयोग, बिहार कर्मचारी चयन आयोग और बिहार तकनीकी सेवा आयोग द्वारा सत्रह हज़ार से अधिक पदों पर नियुक्ति होगी। मेरे ख्याल से फ्रेंड्स अगर देखा जाए नियम से तो इससे भी ज़्यादा पदों पर होगी, क्योंकि यहाँ पे अनुदेशक की जो भर्ती है बाईस सौ वो लोग वो पदें यहाँ पे ऐड नहीं करी गई है इनके द्वारा, जो कि बहुत पहले ही विभाग के द्वारा बिहार तकनीकी सेवा आयोग को भेज दिया गया है, वो भी होना है। और अलग से ग्रामीण विकास विभाग की साढ़े आठ हज़ार वैकेंसियाँ हैं, वो भी ऐड होनी है, वो भी इसमें ऐड नहीं करा गया है। और ये सारी वैकेंसियाँ पेंडिंग पड़ी हुई हैं। मेरे ख्याल से फ्रेंड्स हमको ऐसा लगता है कि ये सब चुनाव को, जब तक चुनाव यहाँ पे नज़दीक नहीं आ जाएगा तब तक ये सब बहालियाँ निकलेंगी भी नहीं। लेकिन फिर भी आप लोग को जानना ज़रूरी है। और दूसरे चैनल के तो जैसा आप लोग कमेंट मत करा करिए कि हाँ अभी वैकेंसी निकली नहीं है तो आप क्यों वीडियो बना देते हैं। फ्रेंड्स मैं वो भी बनाता हूँ, रोज़ आपको वैकेंसी वाली भी वीडियो देता हूँ ताकि आप लोग अप्लाई भी कर पाएँ, तैयारी भी करें और न्यूज़ भी आप लोग का अपडेट रहे, ठीक है। चलिए आपको समझाना ज़रूरी है ना, तो समझिए। यहाँ पर देखिए बताया जा रहा है कि सत्रह हज़ार में से तिहत्तर सौ पद ऐसे हैं जिनकी परीक्षा या काउंसलिंग हो चुकी है, लेकिन किसी वजह से अभी तक रिजल्ट नहीं निकला है। वहीं लगभग इक्यावन सौ पद ऐसे हैं जिनका विज्ञापन निकल चुका है, लेकिन परीक्षा या काउंसलिंग अभी तक नहीं हुई है। पाँच हज़ार नए पद हैं और अगले वर्ष इनके विज्ञापन से लेकर परीक्षा और काउंसलिंग तक की प्रक्रिया पूरी होगी, ठीक है। और बी टी एस सी यानी कि बिहार तकनीकी सेवा आयोग, जिसमें आप लोग को पता होगा कि जूनियर इंजीनियर के पद निकलते हैं, अनुदेशक के पद निकलते हैं, साथ में फ्रेंड्स आपको मत्स्य प्रसार अधिकारी की वैकेंसी निकली हुई थी। तो अच्छा विभाग है, ये सब परमानेंट नौकरी है, संविदा वाली नौकरी नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे जिनका भी होता है उनका तो लाइफ झिंगा लाला है। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स बताया गया कि बिहार तकनीकी सेवा आयोग ने इस वर्ष की शुरुआत में ही जेई नियुक्ति के लिए काउंसलिंग की रिजल्ट तैयार भी हो गया है, और लेकिन कोर्ट में मामला लंबित होने से रिजल्ट नहीं निकल सका और इसके अगले वर्ष की ही निकलने की संभावना है। यानी कि जो कंप्लीट था सब कुछ हो चुका है। जूनियर इंजीनियर की जो तिरसठ सौ वैकेंसी निकाली गई थी सिविल, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल वालों के लिए, जिसमें सिविल इंजीनियर्स की बहुत ज़्यादा सीटें थी। और अगर आप भी डिप्लोमा कर रहे हैं सिविल इंजीनियर से तो इतना आपको गारंटी बता दूं कि आप भी अपने आप को नौकरी करते हुए देख लेंगे अगर आपका एक दो साल के अंदर फाइनल होने वाला है तो, ठीक है। तो बने रहिएगा अपने चैनल पर jobs wale bhaiya पे एकदम सही डिटेल के साथ। कुछ भी आपको कन्फ्यूज़न है, पीडीएफ आपके पास है, नहीं समझ में आता है, सीधा ईमेल करिए, हमारा ईमेल डिस्क्रिप्शन में है, ज़रूर आपको ज़रूर हेल्प मिलेगा।
देखिए, ठीक है, तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि तिरसठ सौ वैकेंसियाँ इनके पास ज्वाइनिंग ऑलरेडी होना है, सब कुछ हो चुका है, बाकी है। आगे देखिए सोलह से बीस दिसंबर तक यहाँ पे मत्स्य पदाधिकारी की भी जो काउंसलिंग वो हो चुकी है, उसका भी बाकी है। नेक्स्ट देखिए फ्रेंड्स, जबकि 20 दिसंबर तक मत्स्य विकास अधिकारी की काउंसलिंग का आयोजन किया जा रहा है, यह 24 दिसंबर तक चलेगी। इसके लिए 10 से 16 दिसंबर तक की हाँ ऑफ्थेल्मिस्ट असिस्टेंट की नियुक्ति के लिए भी काउंसलिंग हो चुकी है। मतलब ये सारी वैकेंसियाँ आपको लगभग दो तीन महीने पहले निकाली गई थी और ऑन वे है, प्रोसेस पे है। और एक चीज़ आपको बता दें कि फ्रेंड्स, बिहार तकनीकी सेवा आयोग का जो है वो रूल चेंज होने की बहुत ज़्यादा संभावना है। पहले यहाँ पे एग्जामिनेशन का कोई सिस्टम नहीं था और अभी इसका नया नियम जैसे ही लागू होगा तो आगे की जो भी वैकेंसियाँ होंगी वो नंबर के बेसिस पे नहीं होंगी। अब इसमें एग्जामिनेशन का सिस्टम लगने वाला है, तो तैयार रहिए, तैयारी में कमी नहीं होनी चाहिए क्योंकि परमानेंट वैकेंसी है फ्रेंड्स बिहार तकनीकी सेवा आयोग की तरफ से। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, बीपीएससी के द्वारा बताया गया है कि सड़सठवीं संयुक्त परीक्षा अगले वर्ष फरवरी या उसके बाद लेगा। इसमें सात सौ चौरानवे पद पर नियुक्ति होनी है। इसके साथ ही असिस्टेंट इंजीनियर की परीक्षा भी अगले वर्ष छब्बीस और सत्ताईस मार्च को होगी, ठीक है। तो असिस्टेंट इंजीनियर जो बीपीएससी निकालती है वो भी इसमें ऐड करा गया है, वो भी निकाली जाएगी हो सकता है अलग से, और उसमें भी सत्ताईस और छब्बीस को इसका एग्ज़ाम देने का बात कहा जा रहा है। तो असिस्टेंट इंजीनियर जो बीटेक होल्डर है, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल और सिविल वाले, वही अप्लाई कर सकते हैं और बाकी दूसरे ब्रांच के लिए नहीं है वो। और एक ही फ्रेंड्स, यहाँ पे बिहार एसएससी की बात करें तो द्वितीय इंटर स्तरीय परीक्षा का विज्ञापन अगले वर्ष जनवरी में निकलेगा। तो सबसे ज़्यादा जिसका लोग इंतज़ार कर रहे हैं वो है बिहार एसएससी, उसकी बताई जा रही है कि जनवरी में निकलेगा। और ये फ्रेंड्स खबर है वो मान के चलिए कि गवर्नमेंट द्वारा ही पब्लिक कराई जाती है ताकि लोगों में जो उत्सुकता है वो थोड़ा और बढ़ जाए, सरकार के प्रति थोड़ा प्यार जाग जाए। तो ऐसा तो न्यूज़ निकलता ही रहता है, तो उसको देख के बस बस अपने मन में रखना है कि हाँ आने वाली है, वो तो आएगी ही, थोड़ा लेट हो जाए लेकिन आती है, और जब आती है उस समय आपकी तैयारी नहीं हुई रहती है, ठीक है, इसलिए तैयार पहले से रहिएगा। सब चीज़ आपको अभी बता देते हैं। तो इंटर स्तरीय में बताया जा रहा है कि तीन हज़ार के लगभग वैकेंसी आने वाली है और तृतीय स्नातक स्तरीय परीक्षा का विज्ञापन भी अगले वर्ष की शुरुआत में ही आने वाला है और इसमें भी लगभग दो हज़ार रिक्तियाँ रहने की संभावना है। तो ग्रेजुएशन वालों के लिए दो हज़ार और इंटर वालों के लिए यहाँ पे तीन हज़ार, पाँच हज़ार ये हो गया फ्रेंड्स। और जो आपको मैं अनुदेशक की बता रहा था वहाँ पर भी लगभग पच्चीस सौ सीटें हैं, वहाँ पर भी वैकेंसी आएगी। तो तैयार रहिए एकदम। और आईटीआई कॉलेज में फ्रेंड्स जो वैकेंसियाँ आने वाली थी उसमें फोर्थ ग्रेड का भी सीट है लगभग एक हज़ार के आसपास, ठीक है, तो उसमें भी आप लोग को अच्छा मौका मिल सकता है। ये सारी चीज़ें ऐड ही नहीं करी हुई हैं इसमें, हो सकता है न्यूज़ पूरा नहीं मिला होगा प्रभात खबर वालों को। खैर आप लोग को मैं आपको अक्सर अपडेट करता रहता हूँ, तो मेरा काम है फ्रेंड्स सही चीज़ें आपको अपडेट कर देना। और यहाँ पे देखिए बताया जा रहा है कि जिसमें से लगभग डेढ़ हज़ार रिक्तियाँ आयोग के पास पहुँच चुकी है, यानी कि जो संयुक्त स्नातक स्तरीय वैकेंसी की मैं बात कर रहा हूँ उसमें से 2000 वैकेंसियाँ में से डेढ़ हज़ार अभी रिक्तियाँ चली गई हैं बोर्ड को, डिपार्टमेंट को, और बाकी 500 और भेजनी है वो आ जाएंगी।
आगे देखते हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स यही अभी इस अखबार के थ्रू आपको यही बताया गया है प्रभात खबर की तरफ से। तो इंटर स्तरीय वाले या जो भी इंटर पास स्टूडेंट हैं वो लोग टाइपिंग पे विशेष ध्यान दीजिए, क्योंकि इंटर स्तरीय जो भी वैकेंसी निकाली जा रही है बिहार एसएससी की तरफ से उसमें टाइपिंग बहुत ही मस्ट है। जिनका टाइपिंग अच्छा है उनका ज़्यादा चांस रहता है होने का, और जिनमें थोड़ा सा भी ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है, वो चाहते हैं कुछ अच्छा कर जाए, तो वो स्टेनोग्राफी ज़रूर सीखते रहें, ठीक है। क्योंकि सबसे ज़्यादा आपको उसमें संभावना है यहाँ तक कि भारत सरकार की नौकरी जो निकलती है स्टेनोग्राफर की एसएससी की, वहाँ पर भी आपकी संभावना बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो आप तैयारी करते रहिए और आपको डेटा एंट्री ऑपरेटर की जो वैकेंसी आती है वो भी टेंथ पास पे, सॉरी इंटर पास पे ही आती है और उसमें भी टाइपिंग मांगा जाता है, तो बहुत ही ज़्यादा चांस बढ़ जाती है अगर आप टाइपिंग को दृष्टिकोण से तैयारी करते हैं तो, ठीक है। और बाकी जो भी अपडेट आता रहेगा आपके चैनल jobs wale bhaiya पे मिलता ही रहेगा, तो ज़रूर लाइक सब्सक्राइब करके हमारा भी मनोबल बढ़ाइए। और नेक्स्ट वीडियो तक के लिए फ्रेंड्स धन्यवाद।